नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। कांग्रेस में ड्रामा जारी, राहुल के फोन से बदले सियासी समीकरण, कमलनाथ के भाजपा की ओर बड़े कदम डगमगाए। दो में विकसित भारत सशक्त जनादेश मिले, मोदी जी ने कहा। असली एनसीपी पर आज सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में। अब झारखंड में भी जाति जनगणना को मंजूरी। त्रिपुरा में दुष्कर्म पीड़िता का जज पर छेड़खानी का आरोप। शाहजहांपुर के एक स्कूल में बच्चे खाली हाथ आते हैं और खाली हाथ ही जाते हैं, होमवर्क के लिए एक कॉपी। उनसाठ प्रतिशत भारतीय कंपनियों ने एआई इस्तेमाल शुरू किया। विदेशी शिक्षा प्राप्त करने वाले भारतीयों का ट्रेंड बदल रहा है। छोटे शहरों से विदेश में शिक्षा लेने वाले बढ़ेंगे। सिंगापुर में जलवायु परिवर्तन के कारण टिड्डियों का विशाल झुंड पैदा हो सकता है। राजस्थान के झुंझुनू में महिला से ईडी के नाम पर साढ़े सात करोड़ रुपए की ठगी। रूस में पुतिन के गढ़ सेंट पीटर्सबर्ग में विरोध की आग, 400 लोग गिरफ्तार। हिमाचल और जम्मू कश्मीर में बर्फबारी, उत्तर भारत में सर्दी बढ़ने की संभावना। यूपी में पीएम आज चौदह हजार से अधिक प्रोजेक्ट्स लॉन्च करेंगे। राजस्थान में नीट की तैयारी कर रहे छात्र की ब्लड प्रेशर से मौत। चीन के ताइवान के पास समुद्र में जहाजों से निगरानी बढ़ाई। पाकिस्तान में 10 दिन बाद सरकार का गठन नहीं, आज फिर होगी बैठक। संदेश खाली सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज, सात को मोदी की रैली। चिनुक हेलीकॉप्टर में खराबी से कार्रवाई, इमरजेंसी लैंडिंग। प्रख्यात दिगंबर जैन संत ने छत्तीसगढ़ के चंद्रगिरी तीर्थ में देह त्यागी। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।